My dear students, welcome back to my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे विषाणुओं यानी वायरस से होने वाले रोगों को, वो भी ट्रिक के साथ। इसके पहले मैंने कवक, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ से होने वाले रोगों को ट्रिक के माध्यम से बताया था। तो आज जो है विषाणुओं को हम लोग ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो जानेंगे वो कौन सी ट्रिक है जिससे विषाणुओं के सभी रोगों को आप याद कर सकते हैं। रोगों से कंपटीशन परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, आपके पेपर में भी प्रश्न पूछे जाते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन-कौन से रोग हैं जो विषाणु या जीवाणु से हो रहे हैं और कौन कवक से हो रहे हैं। तो इन सबको, सबकी कमी को दूर करने के लिए हमने ट्रिक बनाया है जिनकी मदद से आप सभी रोगों को अलग-अलग आप याद कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं, ट्रिक है विषाणु से होने वाली। रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई। रेखा हमें हिट करके, हिट करके पोएचे छोड़ गई, पोएचे छोड़ गई। बहुत ही आसान ट्रिक है, कविता के माध्यम से आप याद कर सकते हैं कि रेखा नाम की लड़की है, किसी लड़के को जो है हिट करके उसको पोएचे यानी रास्ते में उसको छोड़ गई, यानी बीच मध्य में ही उसको छोड़ गई। ऐसे आप याद कर सकते हैं कि रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई। अब क्या करेंगे, हम इस नाम को अलग-अलग बांट लेंगे, जैसे इसके पहले आपने किया था। रेखा को हम लोग अलग कर लेंगे, रे खा है में ही ट करके एक ही में रहेगा, इसको एक ही में लिखेंगे। पोएचे, पो ए चे छो ड़ ग ई, ऐसे हम लोग इसको अलग-अलग कर लेंगे। आपको ट्रिक जब याद हो जाए तो आप उसकी प्रैक्टिस ऐसे ही अलग-अलग करके लिख लें। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे याद रहते हुए आप गलत कर देंगे। तो उसको अलग-अलग कर लीजिए। अब देखिए रे से, रे से हो जाएगा रेबीज या रेबीज कह सकते हैं, जो चौपाया जानवरों के काटने से होता है। पूछा जाता है कि रेबीज नामक बीमारी किसके काटने से होती है, तो कुत्ता भी, कुत्ता के भी काटने से होती है, बंदर के भी काटने से। तो ऑप्शन में कुत्ता या बंदर होगा। ख से हो जाएगा खसरा, है से हो जाएगा हरपीज, हर पीज हो जाएगा या हर पीस बोल सकते हैं। में से मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस, जाइटिस। ही से हो जाएगा हिपेटाइटिस, हिपेटाइटिस, हिपेटाइटिस कहें या हेपेटाइटिस कहें, बात एक है। जो ट है वो ट्रैकोमा है, ट्रैकोमा। ट्रैकोमा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है कि ट्रैकोमा नामक बीमारी किस अंग में होती है, तो याद कर लें ट्रैकोमा जो होती है वो आँख की बीमारी होती है, अक्सर पूछा जाता है ये ट्रैकोमा आँख की बीमारी है। और इसी से संबंधित एक बीमारी और भी है जो पैर से है, टीबिया। याद कर लें कि पूछा जाता है टीबिया नामक बीमारी किस अंग में होती है, तो टीबिया नामक बीमारी होती है पैर में। ये पैर की बीमारी है, पैर में होती है। इस चीज़ को यह दोनों क्वेश्चन ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार ही पूछा जाता है कि ट्रैकोमा नामक बीमारी किस अंग में होती है, तो आँख में, और टीबिया बीमारी जो है पैर में होती है, टीबिया पैर की हड्डी होती है। यहाँ जो करके है, करके साइलेंट है, इसका कोई मतलब नहीं है, इसको ट्रिक को पूरा करने के लिए बनाया गया है। पो से हो गया पोलियो, पीलिया और पोलियो ये सब वायरस जनित रोग हैं, पोलियो। ए से आपका हो जाएगा एड्स, चे से हो जाएगा चेचक। अब पूछा जाए एड्स में एक क्वेश्चन आता है कि एड्स एच आई वी से होता है। इसमें एक क्वेश्चन और बनता है कि एड्स नामक बीमारी का पता करने के लिए किसका परीक्षण किया जाता है, तो एड्स नामक बीमारी में एलिसा का, एलिसा टेस्ट होता है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि एड्स का परीक्षण किसके द्वारा होता है, किसके माध्यम से, तो एलिसा जो है टेस्ट, एलिसा टेस्ट यानी एलिसा का परीक्षण होता है जिसके माध्यम से पता चलता है कि एड्स हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखें अगला, छो, छो से हो जाएगा छोटी माता, जिसको चिकन पॉक्स कहते हैं, छोटी माता। डे, यहाँ अड़े है, अड़े को हम समझेंगे डे, डे से हो जाएगा डेंगू बुखार या डेंगू ज्वर, डेंगू ज्वर होगा, डेंगू मच्छर काटने से होता है। गैस से हो जाएगा गलसोद, गले की बीमारी, गलसोद गले की बीमारी होती है, गले में सूजन आ जाती है। ई से हो जाएगा इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा।
एक बार फिर से आप इसको रिपीट कर लें। ट्रिक है, रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई, रे से रेबीज, ख से खसरा, है से हर्पीज, में से मेनिंजाइटिस, ही से हिपेटाइटिस, ट से ट्रकोमा करके साइलेंट है, इसको नहीं पढ़ेंगे, पो से पोलियो, ए से एड्स, चे से चेचक, छो से छोटी माता, डै से डेंगू ज्वर, ग से गलसोद, ई से इन्फ्लुएंजा। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तब हम आपको और अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा आप कमेंट करके बताएंगे और अपने दोस्तों में इसको शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तब तक के लिए take care, good bye, thank you.